महिला सशक्तिकरण, घनश्याम गए ना, महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में विशेष योगदान, उनका मंच से सम्मान किया जा रहा है। श्रीमती सीनू साहू, पति स्वप्निल साहू मुंगेली, महिलाओं के बीच में उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मान किया जा रहा है। देवनाथ साहू जी, सामाजिक सद्भावना के लिए जिला अध्यक्ष रायपुर ग्रामीण, जोर से उनका भी सम्मान है। ये सब सब आगे दज्जन। डॉक्टर महेंद्र साहू, राजिम भक्ति मंदिर समिति के संरक्षक और राजिम माता के विशेष सेवक के रूप में आपका सम्मान मंच से किया जा रहा है। श्री यशवंत साहू जी, पिता हरिराम साहू जी, ये जर्नलिस्ट के रूप में दुर्ग भिलाई से उनका सम्मान है। ओम प्रकाश साहू, वैद्य, परंपरागत वैद्य और मानव सेवा के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए सम्मान। डॉक्टर अखिलेश साहू, फिजियोथेरेपी चिकित्सक, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले साहू समाज के गौरव, एक बार ताली बजाकर उनको सम्मान करेंगे। कुमारी पूर्णिमा साहू, पिता फागलाल साहू, एक गोल्ड मेडलिस्ट, इनका यह मंच के माध्यम से सम्मान किया जा रहा है। इन सभी प्रतिभाओं से निवेदन है कि मंच में आकर अपना सम्मान और प्रमाण पत्र ग्रहण करें।
और इसी के साथ ही अनमोल न्यूज चौबीस के संपादक हैं अशोक साहू जी, वो कैलेंडर, अपना कैलेंडर का विमोचन कराएं। आपके संपादन में जल्दी से आ जाएं। कौन ना सुनना, श्री पोषण साहू जी को अभी सद्भावना यात्रा में उत्कृष्ट तहसील का उनको सम्मान प्रदान किया जा रहा है। सबसे ज्यादा तहसील की ओर से सहयोग उनके द्वारा मिला है। आपका स्वागत है, अभिनंदन है। और मैं सबसे आग्रह करता हूं कि आए, आप लोग अपना स्थान ग्रहण करें। मैं सभी अतिथियों से भी आग्रह करता हूं कि आप लोग
अरे यहाँ पर खाली करो भाई, नहीं यार।
और आज का ये कार्यक्रम राजिम भक्तिन महोत्सव के साथ ही आम सभा का भी कार्यक्रम है और मैं आज के आज के अध्यक्षता कर रहे माननीय ताम्रध्वज जी से अनुमति लेकर छत्तीसगढ़ प्रदेश साहू संघ इस आम सभा में चार प्रस्ताव पारित कर रहा है और उसमें आप सबका अनुमोदन भी होना है। और ये पहला प्रस्ताव है कि राजिम भक्तिन की जो जयंती है अभी केवल राजिम में मनाया जाता है। माननीय हमारे अध्यक्ष का प्रस्ताव है कि छत्तीसगढ़ के प्रत्येक जिले और प्रत्येक तहसील में इसका आयोजन होना चाहिए। आप लोगों से आग्रह है कि जोरदार ताली बजाकर इसका अनुमोदन करें तो ये आम सभा में प्रस्ताव पारित माना जाएगा। दूसरा एक बहुत बड़ा विषय है कि राजीव लोचन मंदिर जो ट्रस्ट है उसमें एक भी साहू बंधु नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी भी यहाँ विद्यमान है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष भी विद्यमान है। हमारी आराध्य देवी के मंदिर के ट्रस्ट में साहू समाज का भी कम से कम एक व्यक्ति का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। ये आम सभा में हम लोग प्रस्ताव रख रहे हैं। और माननीय अध्यक्ष महोदय का ये संकल्प है कि नियमावली पूरे ग्रामीण से लेकर प्रदेश तक ये नियमावली का परिपालन पूरे छत्तीसगढ़ में होना चाहिए। और चौथा है कि छत्तीसगढ़ में जो चुनाव संशोधन है ये माननीय अध्यक्ष चाह रहे हैं और माननीय अध्यक्ष महोदय से आग्रह है। और मैं ये प्रस्ताव को रखकर मैं माननीय अध्यक्ष महोदय से आग्रह करता हूं, माननीय श्री टहल साहू जी से आग्रह करता हूं कि आए और अपना उद्बोधन स्वागत भाषण के साथ ही अपना ये प्रस्ताव को भी अनुमोदन कराएं। माननीय श्री टहल साहू जी।
कहाँ है, कहाँ है बोले कि आप सब बहुत धैर्य से आप बैठे हो और मैं आपके तीन साल के नौकर बोला था टहल साहू। मैं ये समाज के मालिक न हूं, मैं समाज के अध्यक्ष न हूं। आप।